भाग एक, जिसमें वर्णन है संघ और उसके राज्य क्षेत्र का। क्योंकि यह संविधान भारत का है, इसलिए इस संविधान के भाग एक में किसका वर्णन होगा? जाहिर सी बात है भारत का। जिस तरह हम लोग नोट्स भी बनाते हैं तो अपने नोट्स के पहले पन्ने पर अपना नाम लिखते हैं, ठीक उसी प्रकार क्योंकि यह संविधान भारत का है, इसलिए उसके पहले भाग पर किसका वर्णन होगा? भारत का। और आपको पता है कि भारत संघ है किसका? राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों का। तो भाग एक में किसका वर्णन है दोस्तों? संघ और उसके राज्य क्षेत्र का। क्लियर है? और भाग एक में कौन से अनुच्छेद आते हैं? अनुच्छेद एक से लेकर अनुच्छेद चार तक। भाग दो, जिसमें वर्णन है नागरिकता का और अनुच्छेद है पाँच से लेकर ग्यारह तक। तो नागरिकता में एक शब्द छुपा हुआ है नाग, यानी सांप। और जैसे कि आप लोग पिक में देख रहे हैं कि नाग का आकार बिल्कुल दो जैसे लग रहा है, है ना। नाग का आकार किसके जैसे लग रहा है? दो जैसे। तो दो से हो गया भाग दो और नाग से हो गया नागरिकता। तो भाग दो में किसका वर्णन है दोस्तों? नागरिकता का। और इसमें अनुच्छेद है पाँच से लेकर ग्यारह तक। क्लियर है? अगला है भाग तीन, जिसमें वर्णन है मूलभूत अधिकार का और इसमें अनुच्छेद है बारह से लेकर पैंतीस तक। तो मूलभूत में एक शब्द छुपा हुआ है भूत, और अधिकार को याद करने के लिए कर लेते हैं अंधियार। अंधियार का मतलब अंधेरा। और भाग तीन, तो तीन यानी थ्री, तो थ्री को कर लेते हैं ट्री। तो आपने अगर कोई भी भूत वाली मूवी देखी होगी तो आपने देखा होगा कि उसमें अंधियार में यानी अंधेरे में भूत ट्री में मिलता है, यानी पेड़ के पास मिलता है। ज़्यादातर मूवियों में पीपल के पेड़ के पास या कि नीम के पेड़ के पास भूत दिख जाता है, वो भी कब? अंधियार में, है ना। तो अंधियार में भूत दिख जाता है, तो भूत से हो गया मूलभूत और अंधियार से हो गया अधिकार। और ट्री से क्या हो गया दोस्तों? थ्री। तो भाग थ्री में किसका वर्णन है? मूलभूत अधिकार का। और इसमें अनुच्छेद आते हैं बारह से लेकर पैंतीस तक। क्लियर है? अगला है भाग चार, जिसमें राज्य के नीति निदेशक तत्वों का वर्णन है और इसमें अनुच्छेद है छत्तीस से लेकर इक्यावन तक। तो राज्य के नीति निदेशक तत्व में एक शब्द छुपा हुआ है नीति। याद करने के लिए हम लोग कर लेते हैं इसको नींद। तो भाग चार में भी एक शब्द है चार, तो चार से मिलता जुलता शब्द है चोर। तो चोर कब घुसते हैं दोस्तों घर में? जब कि सब नींद में होते हैं, है ना। जब सब नींद में होते हैं तब घर में चोर घुसते हैं। तो चोर से हो गया भाग चार और नींद से हो गया नीति निदेशक तत्व। तो भाग चार में किसका वर्णन है? राज्य के नीति निदेशक तत्वों का। और अनुच्छेद कितने हैं? छत्तीस से लेकर इक्यावन तक। क्लियर है? अगला है भाग चार का, जिसमें वर्णन है मूल कर्तव्य का और इसमें अनुच्छेद है इक्यावन ए।
तो भाग चार का, तो जैसे कि मैंने भाग चार में बताया कि चोर तब घुसते हैं जब सभी व्यक्ति नींद में होते हैं। तो चोर को पकड़ने का कर्तव्य किसका होता है दोस्तों? पुलिस का, है ना। चोर को मैंने बोला कि चोर को पकड़ने का कर्तव्य, तो इसमें एक शब्द आ रहा है का और दूसरा शब्द आ रहा है चोर। तो चोर से हो गया चार और का से हो गया का। और मैंने बताया पकड़ने का कर्तव्य पुलिस का है, तो कर्तव्य से हो गया मूल कर्तव्य। तो भाग चार का में किसका वर्णन है दोस्तों? मूल कर्तव्य का, और इसमें अनुच्छेद है इक्यावन ए, क्योंकि चोर को पकड़ने का कर्तव्य किसका होता है? पुलिस का। ठीक है, अगला है भाग पाँच, जिसमें वर्णन है संघ का यानी यूनियन का, और इसमें अनुच्छेद है बावन से लेकर एक सौ इक्यावन तक। तो यूनियन से एक मिलता जुलता शब्द है ओनियन, और ओनियन का मतलब होता है प्याज, और प्याज और पाँच दोनों एक दूसरे से बहुत ज़्यादा मिलते हैं, बाकी आपको प्याज से कोई भी शब्द नहीं मिलेगा। तो प्याज से हो गया पाँच, तो पाँच से क्या हो गया दोस्तों? भाग पाँच, और ओनियन से यूनियन, तो भाग पाँच में किसका वर्णन है दोस्तों? यूनियन का यानी संघ का, और इसमें अनुच्छेद है बावन से लेकर एक सौ इक्यावन तक। क्लियर है। अगला है भाग छः, जिसमें वर्णन है राज्य का यानी स्टेट का, और इसमें अनुच्छेद है एक सौ बावन से लेकर दो सौ सैंतीस तक। तो स्टेट की स्पेलिंग स्टार्ट होती है एस से, और एस से होता है सिक्स, है ना, एस से होता है सिक्स, तो सिक्स से हो गया भाग छः। तो भाग छः में किसका वर्णन है दोस्तों? स्टेट का, और इसमें कितने अनुच्छेद आते हैं? अनुच्छेद एक सौ बावन से लेकर दो सौ सैंतीस तक। क्लियर है। अगला है भाग सात, जिसे संविधान के सातवें संशोधन अधिनियम 1956 के अंतर्गत डिलीट कर दिया गया यानी हटा दिया गया। तो हटाने को संविधान की भाषा में क्या बोलते हैं दोस्तों? निरस्त। और वैसे भी आपको याद रखना है तो निरस्त में एक शब्द छुपा हुआ है सत, तो सत से हो गया सात। तो भाग सात को निरस्त कर दिया गया सन 1956 में, जिसमें केवल एक ही अनुच्छेद था, वह था अनुच्छेद 238। क्लियर है। अगला है भाग आठ, जिसमें वर्णन है संघ राज्य क्षेत्र का, और इसमें धाराएं हैं दो सौ उनतालीस से लेकर 242 तक। तो मैंने संघ राज्य क्षेत्र को राज्य को स्टेट कर दिया है और क्षेत्र को स्कोप कर दिया है, मतलब दोनों को इंग्लिश में लिख दिया है और संघ को संघ ही रहने दिया है। तो स्टेट का एस और स्कोप का एस अगर दोनों को मिला दें तो हो जाएगा एट, जैसे कि आप लोग पिक में देख रहे हैं। जब दोनों एस मिल जाएंगे तो कितना हो जाएगा एट। तो भाग एट में किसका वर्णन है दोस्तों? संघ राज्य क्षेत्र का। और इसमें कौन से अनुच्छेद हैं? अनुच्छेद दो सौ उनतालीस से लेकर अनुच्छेद दो सौ तक। क्लियर है? अगला है भाग नौ, जिसमें वर्णन है पंचायत का और इसमें अनुच्छेद है दो से दो ओ तक। तो अगर हम पंचायत का संधि विच्छेद करें तो दो शब्द मिलेंगे, कौन से? एक पंच और दूसरा आयत। तो पंच से हो गया पाँच और आयत के कोने अगर आप गिनो तो कितने कोने होंगे आयत में? चार। तो पाँच और चार मिला के कितने हो गए दोस्तों? नौ। तो भाग नौ में किसका वर्णन है? पंचायत का। और इसमें कितने अनुच्छेद हैं? अनुच्छेद दो से अनुच्छेद दो ओ तक। क्लियर है? अगला है भाग नौ का, जिसमें वर्णन है नगर पालिका का और इसमें अनुच्छेद है दो पी से दो जेड जी तक। तो भाग नौ का में दो शब्द हैं, एक नौ और दूसरा का। तो नौ से ले लेते हैं शब्द ना और का तो है ही। तो ऐसा कौन सा शब्द है जो कि ना से स्टार्ट हो और का से ख़त्म हो? तो वह है नगर पालिका। क्योंकि एक शब्द और आता है ना से, वह है नागरिकता, तो वह ता से ख़त्म होता है ना कि का से। तो ऐसा शब्द जो कि ना से स्टार्ट हो और का से ख़त्म हो वह केवल एक ही है, वह है नगर पालिका। तो भाग नौ का में किसका वर्णन है दोस्तों? नगर पालिका का। और इसमें कौन कौन से अनुच्छेद हैं? अनुच्छेद दो पी से अनुच्छेद दो जेड जी तक। क्लियर है? अगला है भाग दस, जिसमें अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति क्षेत्र का वर्णन है और इसमें अनुच्छेद हैं 244 से 244 ए तक। तो आपने सुना होगा कि पहले के टाइम पे जो अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के अंतर्गत आते हैं उनको दास बना के रखा जाता था और उन पर अत्याचार किए जाते थे। जब भारत का संविधान नहीं बना था उस टाइम पे अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति को दास बना के रखा जाता था और उन पर अत्याचार किए जाते थे। तो दास बना के रखा जाता था तो दास से हो गया दस। तो भाग दस में किसका वर्णन है दोस्तों? अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति क्षेत्र का। और इसमें कौन से अनुच्छेद आते हैं? अनुच्छेद 244 से लेकर अनुच्छेद 244 ए तक। क्लियर है? भाग 11 जिसमें वर्णन है संघ और राज्यों के बीच संबंध का और इसमें अनुच्छेद है 245 से लेकर दो तक। तो लिखा हुआ है संघ और राज्यों के बीच संबंध। तो कहते हैं ना कि अगर एक एक आदमी के बीच में संबंध अच्छा हो तो सब आपस में मिलकर रहेंगे और किसी का किसी से झगड़ा नहीं होगा। तो एक एक आदमी के बीच संबंध अच्छा हो तो यहाँ पर आदमी की बात तो होगी नहीं, क्योंकि यह भारतीय संविधान के भाग है, यानी तो किसकी होगी? भारत की। तो भारत किससे मिलकर बना है? राज्य और संघ से। तो यहाँ पर राज्य और संघ के बीच संबंध अच्छा हो तो सब आपस में मिलकर रहेंगे। तो भाग 11 में किसका वर्णन है दोस्तों? संघ और राज्यों के बीच संबंध का। और इसमें कौन से अनुच्छेद हैं? अनुच्छेद 245 से लेकर अनुच्छेद दो तिरसठ तक। क्लियर है? अगला है भाग बारह, जिसमें वर्णन है वित्त, संपत्ति, संविदाएँ और वाद का, और इसमें अनुच्छेद हैं दो सौ चौंसठ से लेकर तीन सौ ए तक। तो वित्त संपत्ति देखकर मुझे एक कहावत याद आती है, आपने ये कहावत सुनी भी होगी कि बाप बड़ा ना भैया सबसे बड़ी रुपैया। तो बाप बड़ा ना भैया, तो बारह से हो गया बारह, और सबसे बड़ी रुपैया यानी संपत्ति और पैसे। तो पैसे का मतलब क्या होता है यहाँ पर? वित्त। तो भाग बारह में किसका वर्णन है दोस्तों? वित्त, संपत्ति, संविदाएँ और वाद का। और इसमें कौन से अनुच्छेद आते हैं? अनुच्छेद दो सौ चौंसठ से लेकर तीन सौ ए तक। क्लियर है? अगला है अनुच्छेद तेरह, जिसमें वर्णन है भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर व्यापार, वाणिज्य और समागम का। अगर एक शब्द में कहें तो बिजनेस की बात हो रही है भाग तेरह में, और इसमें अनुच्छेद हैं तीन सौ एक से लेकर तीन सौ सात तक। तो बिजनेस में अगर बी शब्द को देखें तो बी को अगर अलग कर दे काट के तो एक शब्द निकलेगा एक और दूसरा शब्द निकलेगा तीन। तो एक और तीन से क्या हो जाएगा दोस्तों? तेरह। तो भाग तेरह में किसका वर्णन है? बिजनेस का, अर्थात भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर व्यापार, वाणिज्य और समागम का, अर्थात बिजनेस का। और इसमें अनुच्छेद हैं तीन सौ एक से लेकर तीन सौ सात तक। क्लियर है? अगला है भाग चौदह, जिसमें वर्णन है संघ राज्यों के अधीन सेवाओं का, और इसमें अनुच्छेद हैं तीन सौ आठ से लेकर तीन सौ तेईस तक। तो बात हो रही है भाग फोर्टीन की। फोर्टीन में एक शब्द छुपा हुआ है फोर्ट, अर्थात किला। तो आपको पता है कि किलों में बहुत ज़्यादा सेवा होती है और वहाँ बहुत ज़्यादा सेवक भी लगे हुए होते हैं। तो सेवा या कि सेवक से हो गया सेवाएँ, अर्थात संघ राज्यों के अधीन सेवाएँ। तो भाग चौदह में किसका वर्णन है दोस्तों? संघ राज्यों के अधीन सेवाओं का। और इसमें कौन से अनुच्छेद आते हैं? अनुच्छेद तीन सौ आठ से अनुच्छेद तीन सौ तेईस तक। क्लियर है? अगला है भाग चौदह का, जिसमें वर्णन है अधिकरण का यानी ट्रिब्यूनल का, अर्थात न्यायालय का, और इसमें अनुच्छेद हैं तीन सौ तेईस ए से तीन सौ तेईस बी तक। और भाग चौदह अर्थात भाग फोर्टीन, तो फोर्टीन से एक मिलता जुलता शब्द है फाइटिंग करना। तो करने से एक शब्द है का और फाइटिंग से हो गया फोर्टीन। तो अगर आप किसी से झगड़ा करोगे यानी फाइटिंग करोगे तो आपको न्यायालय जाना पड़ेगा, है ना, तभी आपका न्याय होगा। न्यायालय या कि ट्रिब्यूनल जाना पड़ेगा, तो न्यायालय से हो गया अधिकरण या कि ट्रिब्यूनल। अधिकरण का मतलब ही होता है ट्रिब्यूनल या कि न्यायालय। तो भाग चौदह का में किसका वर्णन है दोस्तों? अधिकरण का अर्थात ट्रिब्यूनल का। और इसमें कौन से अनुच्छेद हैं? तीन सौ तेईस ए से तीन सौ तेईस बी तक। क्लियर है? अगला है भाग पंद्रह, जिसमें वर्णन है निर्वाचन का, जिसको मैंने याद करने के लिए निर्वाचन कर लिया है, और इसमें अनुच्छेद हैं तीन सौ चौबीस से तीन सौ उनतीस।
ए तक। तो पंद्रह को याद करने के लिए हम लोग कर लेते हैं पानी दरा, अर्थात इसमें एक शब्द आ रहा है पानी और निर्वाचन में एक शब्द आ रहा है नीर। तो आपको पता है कि पानी और नीर एक ही शब्द होते हैं, यानी यह सब किसके पर्यायवाची होते हैं? जल के। तो पानी से हो गया पानी दरा और नीर से हो गया निर्वाचन। तो भाग पंद्रह में किसका वर्णन है दोस्तों? निर्वाचन का। और इसमें कितने अनुच्छेद हैं? 324 से लेकर तीन सौ उनतीस ए तक। क्लियर है? अगला है भाग 16, जिसमें वर्णन है कुछ वर्गों के लिए विशेष उपबंध का, और इसमें अनुच्छेद हैं 330 से 342 तक। तो यहाँ पर शब्द लिखा हुआ है कुछ वर्गों के लिए उपबंध और लिखा हुआ है भाग 16। तो 16 से मिलता जुलता शब्द है एक सोना, और जो सोने का काम होता है वह कुछ ही वर्ग करते हैं, अर्थात जौहरी वर्ग ही सोने का काम करता है, है ना। तो कुछ ही वर्ग सोने का काम करते हैं, तो कुछ वर्ग से हो गया कुछ वर्गों के लिए विशेष उपबंध, और सोने से हो गया 16। तो भाग 16 में किसका वर्णन है दोस्तों? कुछ वर्गों के लिए विशेष उपबंध का, और इसमें कौन से अनुच्छेद आते हैं? अनुच्छेद 330 से अनुच्छेद 342 तक। क्लियर है? अगला है भाग 17, जिसमें वर्णन है राजभाषा का, और इसमें अनुच्छेद हैं 343 से तीन सौ इक्यावन तक। तो राजभाषा में दो शब्द हैं, एक राज और दूसरा भाषा। तो राज को याद करने के लिए हम लोग कर लेते हैं राजा। तो ऐसा कोई भी राजा नहीं हुआ इतिहास में कि जिसका कोई शत्रु ना हो। आप किसी का भी उदाहरण ले लीजिए, हर एक राजा का कोई ना कोई शत्रु होता है, आपको भी पता है। तो शत्रु से हो गया सत्रह, अर्थात भाग सत्रह, और राजा से हो गया राजभाषा। तो भाग सत्रह में किसका वर्णन है दोस्तों? राजभाषा का। और इसमें कौन से अनुच्छेद आते हैं? अनुच्छेद तीन सौ तियालीस से अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन तक। क्लियर है? अगला है भाग अठारह, जिसमें वर्णन है आपात उपबंध का, और इसमें अनुच्छेद हैं तीन सौ बावन से तीन सौ साठ तक। तो आपातकाल कितने प्रकार के लगते हैं भारत में? तीन प्रकार के। आपको भी पता है कि भारत में तीन प्रकार के आपातकाल लगते हैं, एक नेशनल इमरजेंसी, दूसरा स्टेट इमरजेंसी जिसको आप राष्ट्रपति शासन भी बोलते हैं, और तीसरा है वित्त आपातकाल, है ना। तो तीन प्रकार के आपातकाल भारत में लगते हैं। तो अगर कोई आपसे पूछे कि आपातकाल कितने प्रकार के होते हैं, तो आप क्या बोलेंगे कि ए तीन प्रकार के होते हैं, है ना। आपातकाल कितने प्रकार के होते हैं, तो आप बोलेंगे ये तीन प्रकार के होते हैं। और अगर आप ए और तीन को साथ में लिख दें तो हो जाएगा एटीन। तो एटीन से हो गया भाग एटीन। और कौन तीन प्रकार के होते हैं? आपातकाल। तो आपातकाल से हो गया आपात उपबंध। तो भाग अठारह में किसका वर्णन है दोस्तों? आपात उपबंध का। और इसमें कौन से अनुच्छेद हैं? अनुच्छेद तीन सौ बावन से अनुच्छेद तीन सौ साठ तक। क्लियर है? अगला है भाग उन्नीस, जिसमें वर्णन है प्रकीर्ण का, जिसको याद करने के लिए मैंने प्रकीर्णन कर लिया है, और इसमें अनुच्छेद है तीन सौ इकसठ से तीन सौ सड़सठ तक। तो प्रकीर्णन का मतलब होता है किसी भी रोशनी या रंग का फैलाव। तो किसी भी रोशनी या रंग का फैलाव सबसे कम कब होता है? नाइट में। तो नाइट से हो गया नाइनटीन, अर्थात भाग उन्नीस। तो भाग उन्नीस में किसका वर्णन है दोस्तों? प्रकीर्णन का, अर्थात प्रकीर्ण का। और इसमें कौन से अनुच्छेद हैं? तीन सौ इकसठ से लेकर तीन सौ सड़सठ तक। क्लियर है? अगला है भाग बीस, जिसमें वर्णन है संशोधन का, और इसमें एकमात्र अनुच्छेद है, वह है तीन सौ अड़सठ। तो संशोधन में एक शब्द छुपा हुआ है धन, और बीस को याद करने के लिए कर लेते हैं फीस। तो दोस्तों फीस का मतलब क्या होता है? फीस, अगर आप किसी को फीस पे करो तो आप क्या देते हो? धन ही देते हो। जाहिर सी बात है, फीस का मतलब धन ही है। तो फीस से हो गया भाग बीस और धन से हो गया संशोधन। तो भाग बीस में किसका वर्णन है दोस्तों? संशोधन का। और इसमें कौन सा अनुच्छेद है? अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ। क्लियर है? अगला है भाग इक्कीस, जिसमें वर्णन है अस्थायी संक्रमणकालीन विशेष उपबंध का, और इसमें अनुच्छेद है तीन सौ उनहत्तर से तीन सौ बानवे तक। तो एक शब्द लिखा हुआ है संक्रमणकालीन, इसको याद करने के लिए हम लोग कर लेते हैं संकटकालीन, यानी संकट के समय में। तो दोस्तों हमेशा संकट के समय में एक काम किया जाता है, वह है भगवान से दुआ। हर कोई संकट काल में ही भगवान से दुआ करता है। तो दुआ में एक शब्द है दो और दूसरा शब्द है वा, वा से हो गया वन। तो दो और वन मिला के कितने हो गए दोस्तों? इक्कीस। तो भाग इक्कीस में किसका वर्णन है दोस्तों? संकटकालीन से अस्थायी संक्रमणकालीन विशेष उपबंध का। और इसमें कौन से अनुच्छेद हैं? अनुच्छेद तीन सौ उनहत्तर से अनुच्छेद तीन सौ बानवे। ठीक है, लास्ट है भाग बाईस, जिसमें वर्णन है संक्षिप्त नाम, प्रारंभ, हिंदी में प्राधिकृत पाठ और निरसन का, और इसमें अनुच्छेद है तीन सौ तिरानवे से तीन सौ पंचानवे तक। तो पहला शब्द लिखा हुआ है संक्षिप्त नाम, यानी छोटा नाम। तो सबसे छोटा नाम क्या हो सकता है, आप ही बताओ। अगर एक अक्षर का नाम रखा जाए तो क्या वह कोई नाम होगा? मान लीजिए किसी का नाम रख देते हैं का, तो ये कोई नाम नहीं है। किसी का नाम खा हो गया तो वह भी कोई नाम नहीं है। और अगर दो अक्षर का रखें तो नाम हो सकता है, जैसे राम, है ना। तो दो अक्षर का नाम रखें तो नाम हो सकता है। तो दो दो अक्षर का नाम रखना चाहिए अगर आपको संक्षिप्त नाम रखना है। तो दो दो अक्षर का नाम रखना चाहिए अगर आपको संक्षिप्त रखना है। तो दो दो से हो गया बाईस और संक्षिप्त से हो गया संक्षिप्त नाम। तो भाग बाईस में किसका वर्णन है दोस्तों? संक्षिप्त नाम, प्रारंभ, हिंदी में प्राधिकृत पाठ और निरसन का। और इसमें कौन से अनुच्छेद हैं? अनुच्छेद तीन सौ तिरानवे से तीन सौ पंचानवे तक।